नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है और अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक परमानेंट गवर्नमेंट बड़ी वैकेंसी की। तो वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखें ताकि कोई भी डिटेल वो आपसे मिस ना हो। वीडियो में दी गई जानकारी कैसी लगी कमेंट कर ज़रूर बताएं। तो आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी निकली वो All India Institute of Medical Sciences Jodhpur यानी AIIMS jodhpur के द्वारा निकली है। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। आगे बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्ट ऑनलाइन एप्लीकेशन मांगी गई है, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट बेसिस है ये वैकेंसी। आगे बात करते हैं तो यहाँ पर पोस्टों की, तो सीनियर नर्सिंग ऑफिसर यानी स्टाफ नर्स ग्रेड फर्स्ट की पोस्ट है। पेमेंट है वो यहाँ पर देख सकते हैं सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार सौ तक ग्रेड पे अड़तालीस सौ के आधार पर मिलने वाला है। अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो आपने बीएससी नर्सिंग जो चार साल का कोर्स होता है वो किया हुआ है, और साथ में यदि आपने अगर बात करते हैं बीएससी पोस्ट सर्टिफिकेट कोर्स जो होता है या फिर पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपका रजिस्ट्रेशन स्टेट nursing काउंसिल या फिर इंडियन nursing काउंसिल के अंदर है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी ऑल ओवर इंडिया से आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो तीन साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है, और बीएससी नर्सिंग या फिर पोस्ट सर्टिफिकेट या बीएससी नर्सिंग कोई भी हो, मिनिमम 200 बेड के हॉस्पिटल में दो तीन साल का वर्किंग एक्सपीरियंस यहाँ पर मांग रखा है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो 21 से 35 साल के बीच में रहेगा। हाँ, छूट मिल सकती है रिजर्वेशन के आगे बात करेंगे। टोटल 99 पोस्टें हैं, ठीक है। कैटेगरी वाइज पोस्टों का डिवीजन इसकी PDF से आप देख सकते हैं। आगे बात करें तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, इस ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। अप्लाई करने की जो प्रोसेस है पूरी वो भी इस PDF में आपको मिल जाएगी। फीस की बात करते हैं तो application fees general, OBC, EWS candidates के लिए तीन हज़ार रुपये रहेगी। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट्स के लिए चौबीस सौ रुपये यहाँ पर फीस रहने वाली है। फीस है वो आपको केवल ऑनलाइन माध्यम से जमा करवानी पड़ेगी, ठीक है। इसके अतिरिक्त कोई भी माध्यम से फीस जमा नहीं होगी। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एससी, एसटी के कैंडिडेट्स को पाँच साल की, ओबीसी के कैंडिडेट्स को तीन साल की, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स को दस साल की। यदि कोई भी निःशक्तजन ओबीसी का है तो तेरह साल की, निःशक्तजन एससी एसटी का है तो पंद्रह साल की अपर एज लिमिट में छूट मिल जाएगी, ठीक है। बाकी एक्स सर्विसमैन और कमिश्नर जो रिजर्वेशन प्रोसेस है वो यहाँ से इसकी PDF डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। इस प्रकार ये काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, गवर्नमेंट वैकेंसी है, पेमेंट भी काफ़ी बढ़िया मिलने वाली है और बात करते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम क्या क्या चाहिए। तो आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में उसकी कॉपी चाहिए, एडमिट कार्ड है रिटन एग्जाम का उसकी भी कॉपी चाहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम। आपकी डेट ऑफ बर्थ चाहिए, यानी डेट ऑफ बर्थ के लिए जो दसवीं का या बर्थ सर्टिफिकेट है वो चाहिए, बारहवीं क्लास की मार्कशीट चाहिए, आपकी डिग्री डिप्लोमा की सारी मार्कशीट चाहिए, और कोई भी जो डिग्री डिप्लोमा है यूजी से से अफिलेटेड है तो उसका भी यहाँ पर सर्टिफिकेट चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए, यदि आप डिसेबिलिटी वाले अप्लाई कर रहे हो तो उसका सर्टिफिकेट चाहिए, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट चाहिए, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी चाहिए, identity proof, PAN card, passport, driving licence कोई भी हो तो वो यहाँ पर मांग रखा है। एड्रेस प्रूफ के लिए Aadhaar card, passport, ration card, driving licence कोई भी वो चाहिए होगा। इसके अतिरिक्त कोई भी अन्य जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स है वो भी यहाँ पर चाहिए होगा। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो mode of selection written exam के आधार पर हो गए, सीबीटी के आधार पर हो सकता है, वो आगे की प्रोसेस है। इसके अतिरिक्त यहाँ पर देख सकते हैं नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट के लिए नियम दे रखे हैं, कास्ट सर्टिफिकेट के लिए भी कुछ नियम दे रखे हैं, यानी पूरे डिटेल से यहाँ पर दे रखा है कि किस प्रकार आपको एज रिलैक्सेशन का सर्टिफिकेट बनाना है। ये पूरे पूरे यहाँ पर फॉर्म दे रखे हैं, आप देख सकते हैं। आप इसकी PDF डाउनलोड कर लीजिए, एक बार इसको पूर्ण रूप से पढ़ लीजिए। कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट कीजिए, इसके ऊपर ऑफिशियल साइट पर भी विजिट कर सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी। तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है, गवर्नमेंट वैकेंसी है, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अपने मिलेंगे एक नए वीडियो में, एक नई जानकारी, एक नई भर्ती, एक नई न्यूज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।